हेलो एवरीवन, वेलकम. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Nursing Aptitude क्वेश्चन के आंसर। I know कि बहुत लेट हो चुका है, मैंने वीडियो बहुत लेट अपलोड किया है, बट इसके पीछे रीज़न था, आपको जानना चाहिए कि मैंने आपके लिए मॉक टेस्ट तैयार किया है, ई बुक तैयार किया है, जिससे आप आसानी से जब एग्ज़ाम से पहले आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, जस्ट आपको गूगल पर जाना होगा एंड वहाँ पर आपको सर्च करना होगा, vickeystudy.in आपको सर्च करना होगा। उसके बाद जैसे आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो इस प्रकार के आपको सामने दिखाई देगा वेबसाइट। इस पर जाना है एंड आपको यहाँ पर जो भी क्लास होता है उसका पीडीएफ यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगा। प्लस में आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट मिलेगा, मतलब सभी विषय का, सभी सब्जेक्ट का आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट मिलेगा। तो यही चीज़ का मैं प्रिपेयर कर रहा था आप सबके लिए, ताकि आपको जो है अगर पढ़ते हैं, क्लास लेते हैं तो उसके साथ टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इसके साथ मैं आपके लिए टेस्ट प्रोवाइड करूँगा ताकि आप यहाँ पर जाकर आसानी से टेस्ट दे सकते हैं और अपना एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है, आपने कितना तैयारी किया है किस बेस पर, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो और मैं जो क्वेश्चन लाऊंगा वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो अभी आप देखेंगे क्वेश्चन जो Aptitude से रिलेटेड है, बिल्कुल ही आपको जो नर्सिंग में पूछा जाता है सवाल, जस्ट आपको उसी प्रकार सवाल यहाँ पर बताया जाएगा। Nursing Aptitude से रिलेटेड है उस क्वेश्चन को मैं लिया हूँ ताकि आप जो उसे अच्छे से समझ पाएँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन आपको दोनों में रहेगा, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा, जिससे आप आसानी से समझ जाएंगे। सवाल में आप अच्छे से इंग्लिश को भी फोकस करना है, टॉपिक को क्या कहा जा रहा है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर इससे क्वेश्चन पढ़ेंगे तो साथ में आपको इंग्लिश भी आपको पढ़ना है यहाँ पर क्वेश्चन को, और इमेज के थ्रू आपको समझाऊंगा अच्छे से। तो ये बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, तो आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को प्लीज़ अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप अच्छे से एकदम पढ़ने का और फोकस करने का ट्राई कीजिएगा। साथ ही मैं जो भी चीज़ बोलूँगा आपको यहाँ पर, तो उसको आपको नोट करते जाना है। यहाँ पर हर चीज़ आपके लिए नया होगा, हर चीज़ इंपॉर्टेंट होगा। मैं जो भी चीज़ बताऊँगा सब रिलेवेंट होगा, तो सभी चीज़ को, टॉपिक को समझते जाइएगा। यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, तेज़ी से रक्त आदान के बाद रोगी में अपतानिका दिखाई देना निम्नलिखित में से किसका संकेत है। यहाँ पर तेज़ी से रक्त आदान, ठीक है, तेज़ी से रक्तदान होता है, जैसे आप यहाँ पर इमेज के थ्रू देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इसको कहा जाता है, जैसे यहाँ पर कहा जाता है अपतानिका दिया हुआ है, इसको कहा जाता है टीटैनी कहा जाता है, ठीक है, टीटैनी कहा जाता है। यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, जी है हाइपोकैल्सीमिया दिया हुआ है, हाइपरकैल्सीमिया दिया हुआ है, हाइपोकैलीमिया दिया हुआ है, हाइपरकैलीमिया दिया हुआ है यहाँ पर। तो देखिए अपतानिका जो है यहाँ पर दिया हुआ है, अपतानिका एक ऐसी स्थिति होता है जिसमें क्या होता है, मस्तिष्क कोशिकाएं में, मस्तिष्क की कोशिकाएं जो होती है अनैच्छिक रूप से, ठीक है, ऐच्छिक होता है, अनैच्छिक होता है ना, तो अनैच्छिक रूप से वो परिवर्तन होने लगता है दिमाग में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका पहला वाला, क्या होगा, हाइपोकैल्सीमिया दिया हुआ है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, हाइपर कैल, सॉरी हाइपोकैल्सीमिया दिया हुआ है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाइपोकैल्सीमिया क्या होता है ये समझिए। तो देखिए हाइपोकैल्सीमिया जो होता है ये क्या करता है, हाइपोकैल्सीमिया नाम से स्पष्ट है, जिसमें क्या होता है कि रक्त जो होता है, रक्त में बहुत कम कैल्शियम होता है, उसको कहा जाता है हाइपोकैल्सीमिया कहा जाता है, ठीक है।
तो ये जो होता है विटामिन डी के कारण होता है। जैसे विटामिन डी की कमी के कारण क्या होता है, ये होता है हाइपोकैल्सीमिया, जिसमें कैल्शियम की कमी हो जाता है रक्त में। जैसे क्या होता है, होंठ फटने लगता है, उंगली में सुन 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 हो जाता है, उंगली सनसनी होने लगता है, तो इस प्रकार के प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर देख सकते हैं, हाइपोकैल्सीमिया दिया हुआ है। तो इसका पीडीएफ भी आपको वहाँ पर वेबसाइट पर मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप सर्च कीजिएगा vickeystudy.in और वहाँ पर जाकर पीडीएफ मिल जाएगा आपको, आंसर के साथ मिलेगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, पहला वाला जो हो जाएगा हाइपोकैल्सीमिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आगे क्वेश्चन दिया है, देखिए दिया है निम्नलिखित में से कौन सा द्रव अधिभार का संकेत है, which of the following is the sign of fluid overload. यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, समझिए। पहले दिया है यहाँ पर धसी हुई आँख, संकेन बोलते हैं, संकेन आई यहाँ पर लिखा हुआ है, या बेहोशी फेंटिंग बोलते हैं, तीव्र श्वसन rapid breathing, jugular vein distension. तो ऑप्शन के बारे में समझ लेते हैं। देखिए पहला दिया है धसी हुई आँख, संकेन आई क्या होता है ना, ये देखिए ये क्या होता है, ये सबसे सामान्य कारण होता है। बहुत अधिक में क्या कॉफ़ी लेंगे, सोडा पीने से, सो ये कारण होता है धसी हुई आंखों का, ठीक है। बेहोशी का क्या कारण होता है, तो बेहोशी का आप जानते हैं कि बेहोशी जब व्यक्ति को पर्याप्त मात्रा में जो है रक्त नहीं मिलता है तब वो व्यक्ति क्या होता है, बेहोश हो जाता है, जिसमें क्या होता है उसके दिमाग में चेतना जो होती है वो समाप्त हो जाती है, काम नहीं करने लगता है, तो बेहोशी का कारण होता है। तीव्र श्वसन क्या होता है, कभी-कभी हाइपर वेंटिलेशन जैसे बोलते हैं, हाइपर वेंटिलेशन जैसे अति श्वसन जिसको ले जाता है, तो वो उसके रूप में जाना जाता है इसको, तीव्र श्वसन को, ठीक है। और लास्ट में हमारा ये वाला ऑप्शन जो बच जाता है ये क्या है, देखिए ये वाला हमारा राइट आंसर हो जाएगा, लास्ट वाला डी जो है ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। क्या होगा, जुगुलर वीन डिस्टेंशन जो होता है ये तब होता है जब हमारे जो है महाशिरा, जो महाशिरा के अंदर क्या होता है दाब पड़ने लगता है बहुत अधिक मात्रा में, जिससे क्या हो जाता है डीऑक्सीनेट होता है। डीऑक्सीनेट जो है रक्त को वापस हृदय में ले जाता है, जो ऑक्सीजन महाशिरा है उसने उसको डायरेक्ट हृदय में वापस लाने लगता है। इस प्रॉब्लम को यहाँ पर कहा जाता है। एक कारण किस कारण से होता है, देखिए इसका कारण क्या है उसको समझते हैं। कारण जो होता है हृदय जो है उसकी कुछ कमी होता है, हृदय में प्रॉब्लम हो जाता है उसके कारण, ठीक है, स्टेनोसिस होता है, ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम इसी से होता है। तो यहाँ पर समझ गए कि ये वाला आपका जुगुलर आपका वीन डिस्टेंशन ये जो है आपका राइट आंसर हो जाता है। ये क्या करता है कि महाशिरा जो होता है शरीर में महाशिरा, उसमें जो रक्त होती है वापस अंदर दाब पड़ता है और एक बड़ी शिरा जो बड़ी शिरा होती है वो वापस हृदय में ले जाती है रक्त को, इसके कारण प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाता है। आगे सवाल दिया है यहाँ पर सिस्टोसील का अर्थ है, क्या अर्थ है सिस्टोसील का अर्थ यहाँ पर पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन दिया है मूत्राशय जिसे यूरिनरी ब्लैडर कहते हैं में तरल पदार्थों का एकत्रित होना, यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन पहला नंबर यहाँ पर दिया हुआ है। दूसरा दिया है मूत्राशय का नीचे की ओर खिसकना, दूसरा दिया है मूत्राशय का संक्रमण होना, चौथा दिया है मूत्राशय की एंट्रॉपी होना। क्या होगा इसका राइट आंसर? यहाँ पर इमेज के थ्रू भी आप समझ सकते हैं। तो सिस्टोसील को समझते हैं पहले क्या होता है। तो देखिए सिस्टोसील क्या होता है, जब मूत्राशय और योनि के बीच की दीवार जो होती है वो कमज़ोर हो जाता है। और सिस्टोसील का कारण क्या होता है, तो देखिए सिस्टोसील का कारण जो होता है, पहला जो होता है वो बार बार भार का उठना, मतलब भार उठाना। अगर भार उठाते हैं आप तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है, भार उठाने से होता है। और दूसरा होता है जिसे पुरानी खांसी होता है, पुरानी खांसी के कारण हो जाता है खांसी, ठीक है। और तीसरा जो होता है कब्ज, कब्ज के कारण होता है, मोटापा के कारण होता है, या फिर कोई सर्जरी किया गया है पहले उसके कारण होता है। तो इसके कारण क्या होता है, सिस्टोसील होता है, ठीक है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, सेकंड वाला आपका राइट आंसर जो होगा यहाँ पर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, मूत्राशय का नीचे की ओर खिसकना। आप यहाँ पर इमेज के थ्रू भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ दिया हुआ है। तो ये प्रॉब्लम सिस्टोसील है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। ऐसे सवाल अक्सर पूछा जाता है, जो यूनिक सा लगता है ना सवाल, वो पूछा जाता है अक्सर। सेकंड वाला बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कोलेलिथियासिस है, क्या है कोलेलिथियासिस यहाँ पर दिया हुआ है, क्या है? ऑप्शन दिया है पित्ताशय का सूजन, गुर्दे में स्टोन, पित्ताशय में पथरी, गुर्दे में संक्रमण। क्या होगा? स्टोन इन किडनी यहाँ पर दिया हुआ है, stone in gall bladder, infection of kidney, infection in kidney दिया हुआ है। क्या होगा राइट आंसर? यहाँ पर कोलेलिथियासिस दिया हुआ है, ये क्या होता है? ये जो होता है जैसे हमारे शरीर में, जैसे यहाँ पर देखिए हमारे शरीर में क्या होता है, पित्ताशय की एक थैली होती है जिसमें कोलेस्ट्रॉल जो होता है, कोलेस्ट्रॉल जमा होता है। जब ये कोलेस्ट्रॉल जो होता है अधिक मात्रा में हमारे शरीर में जमा हो जाता है तो ये हो जाता है कोलेलिथियासिस बीमारी हो जाता है। इसके लक्षण क्या है, जैसे जिसे बहुत ज़्यादा दर्द देता है, डब्ल्यू बी सी की जो वृद्धि हो जाता है, देखिए बहुत ज़्यादा दर्द देता है हमारे यहाँ पर। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, तो होगा पित्ताशय में पथरी, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्टोन इन गैल ब्लैडर आपका राइट आंसर होगा। तो पित्ताशय में पथरी जो होता है इसके कारण होता है, ठीक है। यहाँ पर आगे सवाल दिया है, क्या दिया है क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, सर्जरी से पहले लिपस्टिक और नेल पॉलिश हटाने का कारण है, क्यों कारण है, किस लिए हटाते हैं? यहाँ पर दिया है सर्जरी आसान हो जाता है, सर्जरी अधिक सफल होती है, रोगी को मनोवैज्ञानिक लाभ प्राप्त होता है, साइनोसिस की जांच हो जाती है। जैसे लिपस्टिक और नेल पॉलिश जो होता है, नेल पॉलिश सर्जरी के दौरान क्या करता है कि देख रेख को कम कर देता है, यहाँ पर उसकी क्षमता को कम कर देता है। सर्जरी के दौरान क्या होता है कि रक्त में ऑक्सीजन के स्तर को क्या करते हैं पढ़ने के लिए उंगलियों के एक उंगलियों के सिरे पर एक यंत्र लगाया जाता है, एक उपकरण लगाया जाता है यहाँ पर, तो यह महत्वपूर्ण हो जाता है। तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है कि परीक्षण करते समय, देखते समय कृत्रिम नाखून जो होती हैं, नेल पॉलिश जो होती है, इसके द्वारा नहीं पढ़ा जा सकता है। तो यदि आपका ऑक्सीजन स्तर गिरता है तो आपके नेल पॉलिश नाखून के जो नीले हो जाएंगे, नाखून जो होते हैं नीले हो जाते हैं अगर ऑक्सीजन कम हो जाता है तो। तो ये क्या होता है, नेल पॉलिश जैसे ही लगाएंगे तो ये चीज़ छिप जाता है, तो इसके लिए यहाँ पर नेल पॉलिश को हटाया जाता है।
और लिपस्टिक और मेकअप के क्या होता है प्रॉब्लम? लिपस्टिक और मेकअप के कारण क्या होता है कि हमारे शरीर का जो असली रंग है वो छुप जाता है, जिसके कारण क्या होता है, सर्जरी के कारण हमें पता नहीं चलता है, सर्जरी के दौरान हमें पता नहीं चलता है, तो इसके कारण इसको यहाँ पर हटाया जाता है। ठीक है, यहाँ पर आपका राइट आंसर जो होगा वो सबसे क्या होता है, यहाँ पर राइट आंसर जो है साइनोसिस की जांच हो जाती है, साइनोसिस की जांच हो जाती है, आपका राइट आंसर हो जाएगा। डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल दिया है रेनॉइडस रोग है ये क्या है। देखिए यहाँ पर दिया है तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग है, पाचन तंत्र रोग है, हृदय परितंत्र रोग है, श्वसन संबंधी रोग है। तो देखिए सबसे पहले रेनॉइडसन सॉरी रेनॉइडस शब्द जो है, रेनॉइडस क्या है। देखिए रेनॉइडस रोग जो होता है एक ऐसी स्थिति होता है जिसके दौरान क्या होता है कि उंगलियों में तथा पैरों में, उंगलियों में तथा पैरों की उंगलियों में क्या होता है, एक प्रॉब्लम हो जाता है। यहाँ पर रक्त वाहिकाएँ जो होती है एक परिवर्तन होता है, यहाँ पर चेंजिंग होता है, जैसे आप यहाँ पर इमेज के थ्रू देख सकते हैं, यहाँ पर इस प्रकार का प्रॉब्लम होता है। ठीक है, तो बेसिकली क्या होता है कि जैसे जब आप ठंडे होते हैं या फिर आप कुछ एंजाइटी फील करते हैं, तनाव महसूस करते हैं, तो ये रक्त वाहिकाएँ जो होती है वो संकीर्ण रूप से चिपक जाती है। तो ये क्या करता है, परिसंचरण को बंद कर देता है, रक्त परिसंचरण को। तो इस प्रकार के यहाँ पर प्रॉब्लम होता है। तो देखिए रेनॉइडस रोग के कारण क्या होता है, देखिए हाथ या पैर में क्या होता है, चोट लगने के कारण होता है, धमनियों के रोग होते हैं, अधिक मात्रा में अगर धूम्रपान करने से होता है, और उसे कलर में चेंज हो जाना, जैसे यहाँ पर कलर देख रहे हैं, यहाँ लाल है, यहाँ पर वाइट हो जा रहा है, तो कलर में चेंजिंग हो जाता है। जैसे मैं बता दूं कि यहाँ पर जैसे पाइप है, ये रक्त जा रहा है, तो यहाँ पर बीच में जैसे रक्त प्रवाह होता है तो ये मुड़ जाता है, मतलब यहाँ पर जो है रक्त दाब परिसंचरण के कारण यहाँ पर रुक जाता है। प्रॉब्लम क्या होता है कि जब हम एंजाइटी मतलब टेंशन लेते हैं, कुछ तनावग्रस्त होते हैं, तो इस चीज़ के प्रॉब्लम के कारण यहाँ पर रक्त वाहिकाएँ जो है संकीर्ण हो जाती है और यहाँ पर दब जाता है, जिस कारण प्रवाह नहीं हो पाता है रक्त, तो इसके कारण प्रॉब्लम हो जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि अगर अचानक से हाथ को दबाते हैं उंगली को तो वहाँ पर परिवर्तन होता है, इस प्रकार का चेंज होता है ना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा हृदय परिसंचरण रोग, यहाँ पर आपका इसके कारण प्रॉब्लम होता है, हृदय परिसंचरण रोग आपका राइट आंसर हो जाता है। आगे सवाल दिया है यहाँ पर देखिए, वह इम्यूनोग्लोबुलिन इम्यूनोग्लोबुलिन दिया हुआ है जो कि माता के दूध में पाया जाता है, यहाँ पर दिया हुआ है, इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए माँ का दूध जो होता है एक आदर्श मतलब एक पोषण के रूप में होता है, एक भरिपूर्ण परिपूर्ण पोषण होता है उसमें, इसमें विटामिन, प्रोटीन, वसा मतलब सभी प्रकार के मिश्रण मिले होते हैं इसमें। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, आईजीए आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर क्लोरोस्ट्रम जो होता है, क्लोरोस्ट्रम जो इम्यूनोग्लोबुलिन जो होता है ए, और इसके साथ कई सारे जो पदार्थ होते हैं यहाँ पर प्रदान किए जाते हैं, मतलब दिए जाते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आईजीए आपका राइट आंसर हो जाता है।
अस्पताल के क्षेत्र में हॉस्पिटल में ये चीज़ लागू है और इसमें अपशिष्ट पदार्थ, कई विषाक्त अविषाक्त पदार्थ होती हैं। ये सभी चीज़ें अलग कलर कलर के माध्यम से डब्बे के रूप में पहचान सकते हैं। जैसे क्या होता है, जैसे काला बैग में क्या होता है, तो काला बैग में सामान्य जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, जनरल चीज़ें, सामान्य, ठीक है, सामान्य सामान्य अपशिष्ट पदार्थ को फेंका जाता है। पीला में क्या होता है कि मानव अपशिष्ट पदार्थों को फेंका जाता है, मानव अपशिष्ट, ठीक है, पीला बैग में। लाल बैग में क्या होता है, लाल बैग में जो होता है प्लास्टिक कचरा, प्लास्टिक। और यहाँ पर सफ़ेद जो प्लास्टिक होता है, सफ़ेद में क्या फेंकते हैं, तो सफ़ेद में यहाँ पर सुई को फेंका जाता है, सुई वगैरह होता है, नीडल वगैरह, ये सब चीज़ों को सब फेंका जाता है। और बाकी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ ग्लास, बोतल वगैरह सब किसे फेंका जाता है, नीला में फेंका जाता है। तो ये जो प्लेसेंटा होता है, अपरा होता है, ये क्या करता है, जैसे बच्चे जो होता है गर्भ में होते हैं तो उन लोगों को एक सहारा प्रदान करता है, वहाँ पर बोल सकते हैं एक तकिए के रूप में काम करता है वहाँ पर शरीर में, गर्भाशय को कस कर जोड़ कर रखता है वो। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर जो होगा पीला वाला आपका राइट आंसर होगा। देखिए यहाँ पर पीला येलो बैग दिया हुआ है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो येलो बैग आपका राइट आंसर हो जाता है। आगे सवाल यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर दिया है गर्भनाल किसके द्वारा संरक्षित रहती है, ये पूछा जा रहा है। यहाँ पर दिया है वर्नेक्स कैसियोसा, एमनियोटिक फ्लूइड दिया हुआ है, रक्त विकल्प, वाटनस जेली। क्या होगा आपका राइट आंसर? पहले गर्भनाल क्या होता है ये समझते हैं। गर्भनाल जो होता है, ये जो होता है गर्भावस्था के दौरान एक लचीली ट्यूब जैसी संरचना होती है, जो क्या होती है, भ्रूण को माँ से जोड़ता है, ये छोटा सा पतला ट्यूब होता है। और ये गर्भनाल क्या करती है, बच्चे को पोषक तत्व देती है, यहाँ पहुँचाती है। गर्भनाल दो धमनियाँ और एक सिरा से बनी होती है। वार्टनस जेली आपका राइट आंसर होगा, ये वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल दिया है, यहाँ पर दिया है निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु द्वारा उत्पन्न नहीं होता है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, यहाँ पर दिया हुआ है पोलियो, चेचक, एड्स, टीबी। क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर देखिए, पोलियोमाइलाइटिस जो होता है, ये जो होता है पोलियो विषाणु के कारण होता है। तो ये विषाणु जनित संक्रमण रोग है। यहाँ पर क्या होता है, विषाणु जनित संक्रमण रोग है पोलियो। ये क्या करता है, मुख्य रूप से जो होता है पाचन तंत्र को इफेक्ट करता है। और यहाँ पर चेचक, चेचक क्या होता है, तो चेचक भी क्या है, एक संक्रामक विषाणु जनित रोग है। जैसे वेरियोला विषाणु आपने सुना होगा, क्या है, तो वेरियोला, वेरियोला विषाणु नामक जैसे होता है, जिसमें क्या होता है, चेचक में बुखार होता है, सिर दर्द होता है, शरीर में दर्द होता है, इस तरह के प्रॉब्लम होता है। एड्स, एड्स में जानते हैं आप, यहाँ पर एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है। ये जो होता है H I V, H I V आपने सुना होगा, H I V human immuno virus होता है, जिसे एच आई वी आपने सुना होगा, इसका फुल फॉर्म जो होता है ह्यूमन इम्यूनो वायरस होता है। इसके कारण क्या होता है, ये विषाणु के कारण क्या होता है, एड्स होता है, बहुत ही घातक बीमारी होता है, ठीक है। ये शरीर में एंटीबायोटिक जो प्रतिरक्षा तंत्र होता है उसको तोड़ देता है, जिससे व्यक्ति को कोई भी जानलेवा संक्रमण हो जाता है। तो ये चीज़ प्रॉब्लम होता है एड्स, ठीक है, इसके बारे में काफ़ी जानते होंगे आप। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर टीबी आपका राइट आंसर हो जाएगा। टीबी, ठीक है, टीबी आपका राइट आंसर हो जाएगा, तपेदिक जिसको कहा जाता है। ये जो होता है एक विशिष्ट संक्रमण रोग है, ठीक है। ये जो होता है एम ट्यूबरक्लोसिस, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ये जो होता है फेफड़े को संक्रमण करता है उसको, तो ये जो होता है एम ट्यूबरक्लोसिस जो होता है एक संक्रामक रोग है, लेकिन ये विषाणु नहीं है, ठीक है, विषाणु जनित रोग नहीं है, ये संक्रमण रोग है आपका। यहाँ पर राइट आंसर जो होता है टीबी हो जाता है आपका राइट आंसर, टीबी आपका राइट आंसर हो जाता है। सो आज की बस इतना ही। आपने देखा किस प्रकार से सभी सवालों को समझा प्रयास किया। आपके लिए मैंने टेस्ट प्रिपेयर कर दिया हूँ, वहाँ पर जाकर आप दे सकते हैं टेस्ट को, तो उसमें ज़्यादा टाइम लगा है आपको, तो यहाँ पर आप अच्छे से टेस्ट को दीजिए, जो भी नंबर आता है उसको आप वहीं पर कमेंट कर सकते हैं। और आपके सामने एक पुश नोटिफिकेशन आएगा, जैसे आप यहाँ पर करके आएगा, ठीक है, यहाँ पर अलाउ कर दीजिएगा ताकि जो भी पोस्ट डलाएगा उसको आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। तो यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा, यहाँ पर आएगा, अलाउ कर दीजिएगा, तो हमेशा पोस्ट के अनुसार आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.